जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी के पत्र पत्रिका से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। वीडियो पूरा अवश्य देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, तो देखिए पत्र पत्रिका से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है। देखिए यहाँ पर भारत का प्रथम समाचार पत्र था। देखिए भारत का प्रथम समाचार पत्र पूछा है आपसे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा बंगाल गजट, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। बंगाल गजट का प्रकाशन कब से शुरू हुआ? उन्नीस सौ सत्तर, अठारह, सॉरी, सत्रह सौ सत्तर, अठारह सौ ईस्वी, सत्रह सौ अस्सी, सत्रह सौ सतहत्तर। तो सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि 1780 ईस्वी आपका सही आंसर होगा। संवाद कौमुदी पत्र किसने निकाला था? महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय ये या युगल किशोर चतुर्वेदी, तारा मोहन। तो क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि राजा राम मोहन राय आपका सही आंसर होगा। इन्होंने संवाद कौमुदी पत्र निकाला। संवाद कौमुदी पत्र किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? अंग्रेजी में, हिंदी में, बांग्ला में या संस्कृत में? तो क्वेश्चन नंबर चार है और चार का सही आंसर है ये जो है बांग्ला भाषा में प्रकाशित हुआ था। तो विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है कि भारत का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? हिंदी समाचार पत्र पूछा है आपसे, तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर यहाँ पर आपके लिए बताना है, क्या होगा सही आंसर बताइए। भारत का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? तो उदंत मार्तंड आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। उदंत मार्तंड जो पत्र था इसका प्रकाशन कब हुआ ये आपके लिए बताना है, बताइए। क्वेश्चन नंबर छः है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आपका यहाँ पर छः का राइट आंसर है 1826 ईस्वी आपका सही आंसर होगा। उदंत मार्तंड का प्रकाशन वर्ष 1826। उदंत मार्तंड का प्रकाशन कहाँ से होता था ये आपके लिए बताना है, Mumbai, Delhi, Chennai, Calcutta. Question number सात है जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और सात का सही आंसर बताना है। तो कलकत्ता, कलकत्ता आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। कलकत्ता विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। उदंत मार्तंड किस प्रकार का पत्र था? ये साप्ताहिक था, मासिक था, दैनिक था या पाक्षिक था? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, पूछा जाता है इस प्रकार का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में कि उदंत मार्तंड किस प्रकार का पत्र था, और आपका सही आंसर होगा साप्ताहिक, यानी कि विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर होगा। हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? अब आपके लिए यहाँ पर दैनिक समाचार पत्र आपके लिए बताना है, बताइए। अभी पूछा था कि भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था, तो उदंत मार्तंड था। अब हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र पूछा है तो आपका राइट आंसर है समाचार सुधावर्षण। ये जो है आपका बी राइट आंसर होगा। समाचार सुधावर्षण का प्रकाशन कब हुआ? तो चार विकल्प दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर दस है और बताइए दस का सही आंसर बताना है। तो आपका सही आंसर है कि समाचार सुधावर्षण का प्रकाशन कब हुआ, तो अठारह सौ चौवन ईस्वी जो है आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। समाचार सुधावर्षण का प्रकाशन कहाँ से होता था? मुंबई से, दिल्ली से, या दो विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, कलकत्ता या चेन्नई से। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कलकत्ता, राइट आंसर होगा। कलकत्ता से होता था इसका प्रकाशन, बिल्कुल सही आंसर बताया है, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। उदंत मार्तंड समाचार पत्र का संपादक कौन था बताइए? तो कौन थे उदंत उदंत मार्तंड समाचार पत्र के संपादक आपसे पूछा है, जुगल किशोर, श्याम सुंदर सेन, राम राजा राम मोहन राय या तारा मोहन। तो आपका सही आंसर है संपादक इसके थे कौन? जुगल किशोर, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। समाचार सुधा वर्षण समाचार पत्र का संपादक कौन थे? इसके संपादक आपसे बताना है। समाचार सुधा वर्षण पत्र के संपादक कौन थे? जुगल किशोर थे, श्याम सुंदर सेन थे, राजा राम मोहन राय थे, तारा मोहन थे। तो तेरह का सही आंसर है आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है, श्याम सुंदर सेन आपका सही आंसर होगा, बी यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा पत्र राजा राम मोहन राय ने नहीं निकाला था? उदंत मार्तंड, संवाद कौमुदी या फिर बंगदूत या प्रजामित्र। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर कौन सा है? आपका क्वेश्चन नंबर चौदह है और चौदह का सही आंसर है उदंत मार्तंडे जो पत्र है ये मोहन राय ने, राजा मोहन राम मोहन राय ने नहीं निकाला था। क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह है कि भारतीय पत्रकारिता का आधार स्तंभ किस पत्र को कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और पंद्रह का आंसर बताना है, भारतीय पत्रकारिता का आधार स्तंभ किस पत्र को कहा जाता है? जुगल किशोर को, श्याम सुंदर सेन को, तारा मोहन या फिर राजा राम मोहन राय को। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और आपका सही आंसर है राजा राम मोहन राय, आपका विकल्प नंबर जो सी है वह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह पूछा, बनारस पत्र किसने निकाला था? जुगल किशोर चतुर्वेदी, राजा राम मोहन राय, राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद या श्याम सुंदर सेन।
तो क्वेश्चन नंबर सोलह है और सोलह का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा सितारे हिंद आपका राइट आंसर है। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने बनारस पत्र निकाला। क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह है, नवीन चंद्र राय द्वारा संपादित ज्ञान प्रदायिनी दैनिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? किसके द्वारा संपादित थी ये? नवीन चंद्र राय द्वारा। कौन सी? ज्ञान प्रदायिनी। और ये जो है दैनिक पत्रिका थी और इसका समाचार होता था, सॉरी इसका प्रकाशित जो प्रकाशित होती थी लाहौर से। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह पूछा है, कवि वचन सुधा पत्रिका किसने निकाली? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कवि वचन सुधा पत्रिका किसने निकाली, ये पूछा है आपसे। तो सरल क्वेश्चन है आपका, भारतेंदु आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। भारतेंदु जिन्होंने विकल्प नंबर डी बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। भारतेंदु द्वारा संपादित कवि वचन सुधा पत्रिका प्रारंभ में किस प्रकार की थी? साप्ताहिक, दैनिक, पाक्षिक या फिर यहाँ पर मासिक, ये आपके लिए बताना है, मासिक लिखा है यहाँ पर। तो आपका सही आंसर होगा मासिक, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही राइट आंसर है। इनमें से कौन सी पत्रिका भारतेंदु ने नहीं निकाली थी? तो ये रहे आपके चार विकल्प, बताइए कौन सी पत्रिका भारतेंदु ने नहीं निकाली थी। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन या फिर बाला बोधनी, भारतेंदु। तो आपका सही आंसर है भारतेंदु, आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। कवि वचन सुधा पत्रिका का प्रकाशन कब से शुरू हुआ था? तो कब से शुरू हुआ था कवि वचन सुधा पत्रिका का प्रकाशन? अठारह सौ पैंसठ से, अठारह सौ तिहत्तर से, अठारह सौ सत्तर से, अठारह सौ अड़सठ ईस्वी से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है और इक्कीस का सही आंसर बताना है। तो आपका सही आंसर है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, हरिश्चंद्र मैगजीन पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ? हरिश्चंद्र मैगजीन पत्रिका जो कि महत्वपूर्ण पत्रिका थी, अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ अड़सठ, तो इसका प्रकाशन कब हुआ ये पूछा है हरिश्चंद्र मैगजीन का, तो अठारह सौ तिहत्तर यानी कि बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बाला बोधनी पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर क्या है, तेईस है और तेईस का सही आंसर बताना है। बाला बोधनी पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ? तो तेईस का आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा यहाँ पर अठारह सौ, क्या होगा राइट आंसर, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर एक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, सॉरी चौबीस है कि भारतेंदु द्वारा संपादित कौन सी पत्रिका स्त्री शिक्षा से संबंधित थी? स्त्री शिक्षा से संबंधित पत्रिका बताना है, कई वचन सुधा थी, हरिश्चंद्र मैगजीन, बाला बोधनी, कोई नहीं।
तो स्त्री शिक्षा से संबंधित पत्रिका भारतेंदु जी की बाला बोधिनी, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर होगा। बाला बोधिनी पत्रिका का प्रकाशन जो है कहाँ से होता था? काशी से, बनारस, इलाहाबाद या लखनऊ से? क्वेश्चन नंबर 25 है और 25 का आंसर बताना है, तो 25 का सही आंसर है आपका बाला बोधिनी पत्रिका का प्रकाशन बनारस से होता था, यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आपका सही आंसर होगा। बनारस राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? हिंदी प्रदीप पत्रिका किसने निकाली थी? महावीर प्रसाद द्विवेदी, राधाचरण गोस्वामी, भारतेंदु, बालकृष्ण भट्ट। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हिंदी प्रदीप पत्रिका किसने निकाली थी? तो 26 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह आपका राइट आंसर क्या है? विकल्प नंबर सी यानी कि बालकृष्ण भट्ट आपका राइट आंसर है। हिंदी प्रदीप पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है। हिंदी प्रदीप पत्रिका का प्रकाशन अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर है, यहाँ पर यहाँ पर तिहत्तर है, अठारह सौ अड़सठ है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सत्ताईस और सी राइट आंसर है। अठारह सौ तिहत्तर में हिंदी प्रदीप पत्रिका का प्रकाशन हुआ, बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अट्ठाईस है, आनंद कादम्बिनी पत्रिका किसने निकाली थी? क्वेश्चन नंबर 28 का महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा है, इसका आंसर बताना है आपके लिए, तो क्या होगा सही आंसर? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है आनंद कादम्बिनी पत्रिका किसने निकाली थी? बद्री नारायण चौधरी, ये आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि आनंद कादम्बिनी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता था? काशी से, बनारस से, इलाहाबाद से या मिर्जापुर से? तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है, उनतीस का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो उनतीस का राइट आंसर इसका जो प्रकाशन होता था वह मिर्जापुर से होता था, बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीस है कि भारतेंदु पत्रिका किसने निकाली थी? बद्री नारायण चौधरी, राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र, श्याम सुंदर दास। क्वेश्चन नंबर तीस है और तीस का सही आंसर आपके लिए बताना है, तो बी राइट आंसर है राधाचरण गोस्वामी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही आंसर बताया है। भारतेंदु पत्रिका किसने निकाली? राधाचरण गोस्वामी। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर पत्र पत्रिकाओं से संबंधित ये भाग अपना एक है, अब भाग दो आपका बहुत ही जल्द आने वाला है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर कर दें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।